नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, भारतीय ब्रह्मोस ने एक और बड़ा कारनामा कर दिखाया है, लेकिन इस बार खास इसलिए है ये क्योंकि इस बार ब्रह्मोस ने एक जोड़ी के साथ यानी कि आईएनएस रणविजय के साथ मिलकर इसे अंजाम दिया है और भारतीय नौसेना के लिए इसे काफ़ी बड़ा माइलस्टोन माना जा रहा है। वहीं चीन के लिए ये जोड़ी बहुत ही डेडली और लीथल होने वाली है, क्योंकि चीन जो बार-बार कोशिश करता है हिंद महासागर में घुसने की, भारतीय समुद्र सीमा में घुसने की, उस पर पूर्णतया लगाम लगा देगी ये जोड़ी। जी हाँ, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा दोनों के बारे में डिटेल से और क्या हुआ है हाल ही में ये भी हम सब चीज़ों पर चर्चा करेंगे और एक्सपर्ट ने इस पर क्या कहा है उस पर भी हम बात करेंगे। तो मेरे साथ आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे भी कर लीजिए ताकि आप कोई भी आने वाले समय में वीडियो मिस ना कर पाएं। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक लेख के बारे में, एक आर्टिकल के बारे में बताना चाहूँगा। दरअसल भारत ने पिछले डेढ़ से दो महीनों में बहुत सारे मिसाइलों के टेस्ट किए हैं और इन मिसाइल टेस्टों पर हाल ही में बहुत सारे जो भारतीय और जो विदेशी एक्सपर्ट भी थे उन्होंने बहुत सारे आर्टिकल और लेख लिखे हैं। उसी में से एक ये है जिसकी सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है। उस लेख में लिखा गया है कि, कि भारत ने वहां वार किया है जहां चीन को सबसे ज़्यादा दर्द होता है। जी हां, दरअसल इसमें बताया गया है कि भारत ने पिछले डेढ़ से दो महीनों में जितने भी मिसाइल टेस्ट किए थे सारे के सारे ऐसे थे कि अलग-अलग थे, हर एक की खूबी अलग थी, कोई भी ऐसा नहीं था कि सिमिलर हो, ब्रह्मोस के टेस्ट छोड़कर। ब्रह्मोस के हाल ही में हुए थे जो मतलब कि सिमिलर टेस्ट थे, लेकिन बाकी सब ऐसे थे कि अलग है, कभी पृथ्वी का हो रहा है, कभी पिनाका का हो रहा है, और ब्रह्मोस के हुए बहुत सारे टेस्ट और बीएमडी सिस्टम का भी हमने टेस्ट किया, यानी कि अलग-अलग थे। इसमें बताया गया कि भारत ने जानबूझकर ये मिसाइल टेस्ट किए थे ताकि चीन को अपनी मिसाइल स्ट्रेंथ दिखाई जा सके और साथ ही चीन को दुखती रखे जो चीन की कि उसका जो मिसाइल प्रोग्राम है चीन का वो काफ़ी फेल रहा है। डोंग फैंग को छोड़कर उसके पास कोई और मिसाइल है ही नहीं। आप देखेंगे उसके पास कोई ढंग की मिसाइल आपको मिलेगी नहीं। ये बात मैंने खुद चीनी एक्सपर्ट भी मानते हैं। ऐसे में जब भारत ने दर्जनों मिसाइल रख दी अलग-अलग चीन के सामने, तो ये चीन की दुखती रख पर पैर रखने जैसा था। लेकिन अब भारतीय ब्रह्मोस ने एक और कारनामा कर दिखाया है। दरअसल आज एक और मिसाइल टेस्ट हुआ है और इस मिसाइल टेस्ट में भारत की ब्रह्मोस ने जबरदस्त परफॉर्मेंस दी है। एक हमारा डिस्ट्रॉयर जिसका नाम है आईएनएस रणविजय, उससे इसे फायर किया गया है और उससे जो 300 किलोमीटर दूर एक टारगेट था, एक शिप रखी गई थी, डेमो शिप थी। अब सोचिए इतना बड़ा ओशन है, वहीं पर एक छोटी सी शिप को बिल्कुल पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ हिट किया गया है और धज्जियां उड़ा कर रख दी उस शिप की।
और सबसे खास बात यह है कि आईएनएस रणविजय को अपने आप में बहुत ही खास माना जाता है। ये भारत का बहुत ही ज़बरदस्त एक डिस्ट्रॉयर है, विध्वंसक है। और इसके साथ अगर ब्रह्मोस का इंटीग्रेशन कर दिया जाता है, जिस तरीके से टेस्ट किया गया है, तो ये बहुत ही लीथल कॉम्बिनेशन बनने वाला है। हिंद महासागर में धमाल मचा कर रख देगा ये कॉम्बिनेशन। और भारत के लिए टेस्ट बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी भी था, क्योंकि चीन की लगातार जो घुसपैठ हो रही है भारतीय समुद्र में, खासकर कि भारतीय समुद्र सीमाओं में चीन की रिसर्च शिप का घुसना, ये भारत के लिए एक बहुत बड़ा सरदर्द है। ऐसे में अगर ब्रह्मोस तैनात रहेगी हिंद महासागर में, तो चीन को डर ये रहेगा कि एक ऐसी मिसाइल तैनात है उसके आसपास, अगर वो घुसने की कोशिश करेगा भारतीय समुद्र सीमा में तो उससे बच पाना चीन के लिए लगभग नामुमकिन होगा, उसे नहीं रोक पाएगा चीन। तो ये एक डर क्रिएट कर देगा भारत चीनी नौसेना के अंदर, और यही भारत करना चाहता है, और इसलिए ये टेस्ट बहुत ही महत्वपूर्ण माना जा रहा है। और आने वाले समय में इसके रिलेटेड और भी मुझे जैसी कुछ अपडेट मिलेगा मैं आपको वीडियो बनाकर सूचित करता रहूँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिएगा ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना कर पाएँ। Thank you much watching video.